हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z7 Android mobile phone में आप जो है स्क्रीन timeout सेटिंग को आप चेंज कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये स्क्रीन timeout सेटिंग जो है ना चेंज होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको आ जाए अगले पेज में ये नीचे की साइड ऑप्शन मिल जाएगा स्क्रीन timeout का, ठीक है, इसे आपको सिलेक्ट करना है। तो ये स्क्रीन timeout का पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। इसमें आपको काफ़ी सारी टाइमिंग दी हुई है, जैसे पंद्रह सेकंड, तीस सेकंड, एक मिनट, दो मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट, ठीक है। इसमें से आपका ना किसी एक पे पहले से टिक मार्क लगा होगा, जैसे मेरा ये दस मिनट पे पहले से टिक मार्क लगा हुआ है, ठीक है। इसे आपको ना हटा के दूसरे ऑप्शन पे टिक मार्क लगाना है। जैसे मैं अब इसे पाँच मिनट पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो देखिए पाँच मिनट पे टिक मार्क लग गया है। अब हम इसे बैक पेज पे आते हैं ना, तो देखिए स्क्रीन timeout हमारी चेंज हो चुकी है। इसके नीचे लिखा हुआ है after five minutes of inactivity, ठीक है। अब ये स्क्रीन timeout सेटिंग जो है ना चेंज होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो जब भी आपके फ़ोन की स्क्रीन ऑन होगी, ये देखिए मेरे फ़ोन की स्क्रीन ऑन है और मैं अपने फ़ोन को अगर पाँच मिनट तक अगर यूज़ नहीं करूँगा, इसमें कुछ भी टीपा टापी नहीं करूँगा ना, तो मेरे फ़ोन की स्क्रीन ऑटोमेटिक पाँच मिनट बाद ऑफ हो जाएगी, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है ना कुछ इस तरीके से काम करती है screen time out setting change करने के बाद, ठीक है। अब मैं आपको है ना ये स्क्रीन timeout सेटिंग को ढूँढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल फ़ोन का आपको है ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ऑप्शन मिलता है, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ये सर्च बार में टाइप करना है स्क्रीन timeout, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है ना वो आपको यहाँ पे पूरा टाइप कर देना है, स्क्रीन timeout, ठीक है, इस तरीके से। तो आपको नया नीचे की साइड में ये ऑप्शन शो हो जाएगा स्क्रीन timeout, इसे आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो इससे क्या होता है ना, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है। तो ये शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूँढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।